जय माता दी दोस्तों, world best magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे आषाढ़ गुप्त नवरात्रि साल 2024 में कब शुरू होंगी और कब समाप्त होंगी और कलश स्थापना करने का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा। साथ ही हम आपको बताएंगे कि दुर्गा अष्टमी और दुर्गा नवमी का पर्व कब मनाया जाएगा। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, हिंदू धर्म में नवरात्रि के पर्व का विशेष महत्व है। पूरे साल में चार नवरात्रि मनाई जाती हैं। अधिकांश लोग साल के दो नवरात्रियों के बारे में जानते हैं। ये नवरात्रि चैत्र और शारदीय नवरात्र कहलाते हैं। लेकिन इन दो नवरात्रों के अलावा भी दो नवरात्रि होते हैं जिन्हें गुप्त नवरात्रि कहा जाता है। ये गुप्त नवरात्रि माघ और आषाढ़ के महीने में आते हैं। दोस्तों, आषाढ़ महीने यानी जून और जुलाई में पड़ने के कारण इस नवरात्रि को आषाढ़ नवरात्र भी कहा जाता है। ये आषाढ़ माह के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि से लेकर नवमी तिथि तक मनाई जाती है। दोस्तों, ये नवरात्र भी नॉर्मल नवरात्रों की तरह नौ दिनों तक मनाई जाती हैं। गुप्त नवरात्रि में माँ दुर्गा भगवती की पूजा की जाती है। गुप्त नवरात्रों का महत्व चैत्र और शारदीय नवरात्र से भी ज़्यादा होता है, क्योंकि गुप्त नवरात्र में माँ दुर्गा शीघ्र प्रसन्न होती हैं। आपको बता दूं कि गुप्त नवरात्रि में खास तौर से तांत्रिक क्रियाएं शक्ति साधना से जुड़े लोगों के लिए विशेष महत्व रखती हैं। इस दौरान व्यक्ति ध्यान साधना करके दुर्लभ शक्तियों की प्राप्ति कर सकता है। इस समय में की गई साधना शीघ्र फलदायी होती है। दोस्तों, गुप्त नवरात्रि की पूजा के नौ दिनों में माँ दुर्गा के नौ स्वरूपों के साथ साथ दस महाविद्याओं की भी पूजा का महत्व है। ये दस महाविद्याएं माँ काली देवी, माँ तारा देवी, त्रिपुर सुंदरी, भुवनेश्वरी, छिन्नमस्ता, माँ त्रिपुर भैरवी, माँ धूमावती, माँ बगुलामुखी, माँ मातंगी और कमला देवी हैं। दोस्तों, इस नवरात्र को करने में सबसे ज़रूरी बात यह है कि इसमें साधक को पूर्ण संयम और शुद्धता के साथ माँ भगवती की आराधना करनी चाहिए। गुप्त नवरात्रों में माँ दुर्गा की पूजा की जाती है। चूँकि इस दौरान माँ की आराधना गुप्त रूप से की जाती है, इसीलिए इन्हें गुप्त नवरात्रि कहा जाता है। सांसारिक लोग इस नवरात्र को ठीक उसी तरह मनाएं जिस तरह से वे चैत्र और शारदीय नवरात्र मनाते हैं। चलिए जानते हैं कि साल 2024 में आषाढ़ गुप्त नवरात्रि कब शुरू होंगी और कब समाप्त होंगी। तो आपको बता दें कि आषाढ़ नवरात्रि की शुरुआत 6 जुलाई 2024 दिन शनिवार से हो जाएगी और नवरात्रि की समाप्ति 15 जुलाई 2024 दिन सोमवार को होगी और प्रतिपदा तिथि की शुरुआत 6 जुलाई 2024 की सुबह चार बजकर सत्ताईस मिनट पर हो जाएगी और प्रतिपदा तिथि की समाप्ति 7 जुलाई 2024 की सुबह चार बजकर छब्बीस मिनट पर होगी। और कलश स्थापना करने का शुभ मुहूर्त 6 जुलाई की सुबह पाँच बजकर उनतीस मिनट से लेकर सुबह दस बजकर छः मिनट तक रहेगा। इस शुभ मुहूर्त की कुल अवधि चार घंटा सैंतीस मिनट की रहेगी और इस दिन अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर अट्ठावन मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर चौवन मिनट तक रहेगा। चलिए अब जानते हैं आषाढ़ गुप्त नवरात्रि के किस दिन कौन सी देवी की पूजा की जाएगी। दोस्तों, 6 जुलाई 2024 दिन शनिवार को प्रतिपदा तिथि रहेगी। इस दिन घट स्थापना के साथ माँ शैलपुत्री की पूजा की जाएगी। 7 जुलाई 2024 दिन रविवार को द्वितीया तिथि रहेगी। इस दिन माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा की जाएगी। 8 जुलाई 2024 दिन सोमवार को तृतीया तिथि रहेगी। इस दिन माँ चंद्रघंटा की पूजा की जाएगी। 9 जुलाई 2024 दिन मंगलवार को तृतीया तिथि रहेगी। 10 जुलाई 2024 दिन बुधवार को चतुर्थी तिथि रहेगी और इस दिन माँ कुष्मांडा की पूजा की जाएगी। 11 जुलाई 2024 दिन गुरुवार को पंचमी तिथि रहेगी। इस दिन स्कंद माता की पूजा अर्चना की जाएगी। 12 जुलाई 2024 दिन शुक्रवार को षष्ठी तिथि रहेगी। इस दिन माँ कात्यायनी की पूजा की जाएगी। 13 जुलाई 2024 दिन शनिवार को सप्तमी तिथि रहेगी। इस दिन माँ कालरात्रि की पूजा अर्चना होगी और 14 जुलाई 2024 दिन रविवार को अष्टमी तिथि रहेगी। इस दिन दुर्गा अष्टमी के साथ माँ महागौरी का पूजन किया जाएगा और 15 जुलाई 2024 दिन सोमवार को नवमी तिथि रहेगी। इस दिन माँ सिद्धिदात्री की पूजा की जाएगी और हवन और कन्या पूजन के बाद नवरात्रि व्रत का पारण भी किया जाएगा। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।